नेक्स्ट है अपना interest of substance. Interest of substance, अब ये इंटरेस्ट ऑफ सबस्टांस जो है इसके अंदर में अपने proprietary rights, inheritance, property rights जो हमारे हो गए, ऑक्यूपेशनल फ्रीडम की हमें काम करने की आज़ादी होनी चाहिए, जैसे हमारा आर्टिकल 19 है वो हमें काम करने की आज़ादी देता है। तो ये सब राइट्स आ जाते हैं कि कोई भी इंसान फ्री है अपने अप, कोई भी इंसान फ्री है वो अपने मनपसंद काम करे, बस ये है कि काम, अ, सोसाइटी के, अ, सोसाइटी के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए, मतलब सोसाइटी के वेलफेयर के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए, ये चीज़ है। अ, और उसके बाद कोई भी उसके प्रॉपर, प्रॉपर्टी राइट्स है, इनहेरिटेंस, सक्सेशन, ये सब राइट्स है, वो सब वो सब इंटरेस्ट जो है वो इसके अंदर आते हैं इंटरेस्ट ऑफ सबस्टांस के अंदर में, ठीक है। अब नेक्स्ट है पब्लिक इंटरेस्ट। पब्लिक इंटरेस्ट में मेनली पॉलिटिकल इंटरेस्ट आ जाते हैं, पॉलिटिकल राइट्स, पॉलिटिकल क्लेम्स जो होते हैं, जैसे कि आज के टाइम में अगर बात करें तो राइट टू वोट हो गया, राइट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शन हो गया, right to form political party वगैरह, ये सब चीज़ें जो राइट्स हैं ये हमारे पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं। तो इन चीज़ों को भी मतलब Law, Law को चाहिए कि ये इन चीज़ों के को भी प्रोटेक्ट करे, इन चीज़ों को भी प्रोवाइड कराए लोगों को और इन इंटरेस्ट को भी सेटिस्फाई करे, ये पब्लिक इंटरेस्ट है। नेक्स्ट है सोशल इंटरेस्ट। सोशल इंटरेस्ट यानी कि वो सारे इंटरेस्ट जो एज जो एज ए सोसाइटी हमारी ज़रूरत हो, हम सोसाइटी के अंदर में रहते हैं तो पूरी सोसाइटी को एज का इंटरेस्ट हो, पूरी सोसाइटी जिस चीज़ को चाहती हो, जैसे कि सोसाइटी के अंदर पीस एंड ऑर्डर मेंटेन हो, सिक्योरिटी रहे, जो इंस्टीट्यूशंस हैं हमारे मैरिज के, रिलीजन के और, और भी अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे, वो सब के सबको प्रिजर्व किया जा सके, सोसाइटी के अंदर में मोरालिटी को प्रिजर्व किया जा सके, करप्शंस को ख़त्म, करप्शन को ख़त्म किया जा सके, हमारे पास freedom of speech and expression हो, freedom of property, trade etcetera हो, मतलब वो इंटरेस्ट जो एज ए सोसाइटी हम क्लेम करते हो, ठीक है, एज ए सोसाइटी जो हम इंटरेस्ट क्लेम करते हो वो सारी चीज़ें आ जाती हैं इसके अंदर में, सोशल इंटरेस्ट के अंदर में। तो हमने तीन इंटरेस्ट पढ़े, इंडिविजुअल इंटरेस्ट, पब्लिक इंटरेस्ट और सोशल इंटरेस्ट। अच्छा, इसमें प्रॉब्लम क्या आती है कि अगर हम देखें तो हमारे पास बहुत सारे इंटरेस्ट हमारे ऐसे आ जाते हैं जो कि ओवरलैप कर जाते हैं एक दूसरे से, ठीक है। Individual interest, public interest, social interest, इन चीज़ों से ओवरलैप कर जाते हैं, ओवरलैप कर जाते हैं। या कई बार ऐसा होता है कि जो इंडिविजुअल का इंटरेस्ट है वो पब्लिक और सोशल इंटरेस्ट के अगेंस्ट हो जाता है, या जो पब्लिक इंटरेस्ट या सोशल इंटरेस्ट है वो इंडिविजुअल के इंटरेस्ट के अगेंस्ट चला जाता है। मतलब कई बार क्या होता है ना कि ये जो तीन इंटरेस्ट हैं इनके बीच में आपस में ही कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। तो अब जब ये कंडीशन आए, इन तीनों के बीच में आपस में ही जब कॉन्फ्लिक्ट हो जाए, तब हम किसे प्रायोरिटी दें।
कई बार ये प्रॉब्लम आ जाती है कि जब ये इंटरेस्ट जो है वो कन्फ्लिक्ट, वो आपस में कन्फ्लिक्ट नेचर के, आपस में एक कॉन्ट्राडिक्टरी नेचर के हो जाएँ, तो किस ऑर्डर में हम उनको प्रेफरेंस दें, ठीक है, किस ऑर्डर में हम उनको प्रायोरिटी दें। तो अब इस मामले में पॉन्ट क्या कहते हैं, पॉन्ट कहते हैं कि हर एक जो सोसाइटी होती है ना, उनके अपनी कुछ मान्यताएँ होती हैं, हर एक सोसाइटी की अपनी अजम्पशंस होती हैं, हर एक सोसाइटी अपनी मान्यताएँ होती हैं उनकी। जैसे अगर हम ये इंडियन सोसाइटी की बात करें तो इसमें बहुत बहुत सारी अलग अलग मान्यताएँ हैं। जैसे कि अब अब जैसे एक इस्लामिक सोसाइटी है तो इस्लामिक सोसाइटी की क्या मान्यता होती है कि भाई जो औरतें हैं वो बुर्खा पहन के निकलनी चाहिए सड़कों पे, एक जो आदमी है वो चार चार शादियां कर सकता है, ऐसी। वैसे ही जो हिंदू सोसाइटी है या इंडियन सोसाइटी है तो ये मान के चलती है कि मोनोगैमी होनी चाहिए, औरतें जो हैं वो औरतें जो हैं वो बुर्खा पहन के ना निकलें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अलग अलग सोसाइटी की अलग अलग अजम्पशंस होती हैं और उन्हीं अजम्पशंस के बेसिस के ऊपर और जो एक्सपीरियंस होता है पास्ट के, उन चीज़ों के बेसिस के ऊपर ये ऑर्डर तय होता है कि अगर ये इंटरेस्ट है जो कि कन्फ्लिक्ट नेचर, कन्फ्लिक्टिंग नेचर का है, तो पहले हमें पब्लिक इंटरेस्ट को या सोशल इंटरेस्ट को इनको प्रायोरिटी देनी है या इंडिविजुअल इंटरेस्ट को प्रायोरिटी देनी है, ये चीज़, ठीक है। तो ये एक हम अजम्पशंस लेकर चलते हैं और उन अजम्पशंस के बेस के ऊपर में, अजम्पशंस के बेस के ऊपर में हम ऑर्डर फिक्स करते हैं, ये चीज़ है। अब ये जो अजम्पशंस की जो बात कर रहा है Rosco Pound, वो इन अजम्पशंस को नाम देता है jural postulates, jural postulates, jural postulates of legal system. वो इन अजम्पशंस को नाम देता है jural postulates of legal systems. और ये जो जूरल पोस्टुलेट्स हैं, यही जूरल पोस्टुलेट्स वो ऑर्डर तय करती हैं कि किसे प्रायोरिटी देनी है जब इन तीनों इंटरेस्ट के बीच में कन्फ्लिक्ट होता है। ओके, तो अब जो जूरल पोस्टुलेट है तो इसको देख लेते हैं सबसे पहले कि जूरल पोस्टुलेट होता क्या है। तो जो पोस्टुलेट होता है, पोस्टुलेट का तो मतलब होता है अजम्पशन, और जूरल यानी कि जो भी legal, legal या फिर Law से जुड़े हुए जो भी अजम्पशंस होती हैं उन चीज़ों के बारे में है। तो ये जो जूरल पोस्टुलेट्स हैं, इसका मतलब ये है कि जब भी कोई social engineering के कॉन्सेप्ट को अपनाता है, यानी कि इस कॉन्सेप्ट के हिसाब से, इस फिलॉसफी के हिसाब से जब भी कोई Law मेकिंग प्रोसेस में आता है, Law बनाने की सोचता है, तो उसे ये कुछ अजम्पशंस लेकर चलनी चाहिए। अजम्पशंस किस बेसिस पे लेकर चलनी चाहिए कि सोसाइटी हमारी सिविलाइज्ड है जी, और सिविलाइज्ड सोसाइटी है तो हम इनसे कुछ ड्यूटीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सिविलाइज्ड सोसाइटी है तो हम कुछ इस सोसाइटी से ड्यूटीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये सोसाइटी कुछ ड्यूटीज़ जो है वो फॉलो करें।
और सोसाइटी ही नहीं, इंडिविजुअल और सोसाइटी दोनों ही ये जो ड्यूटीज़ हैं कुछ, उन ड्यूटीज़ को फॉलो करें। अब ये अजम्पशंस क्या हैं कि कौन सी ड्यूटीज़ को सोसाइटी और इंडिविजुअल फॉलो करें, ये अजम्पशंस इस तरीके से हैं कि एक तो कोई इंटरनल अग्रेशन ना हो, सोसाइटी के बीच में कोई भी इंटरनल अग्रेशन ना हो। अब ये ऐसा क्यों कह रहे हैं ना, क्योंकि जो ये जिस टाइम पे ये social engineering की फिलॉसफी बनी थी तो वो टाइम था वर्ल्ड वॉर के टाइम का। तो वर्ल्ड वॉर के टाइम पे क्या हो रहा था, आपको पता ही है वर्ल्ड वॉर में कितनी ज़्यादा, कितना ज़्यादा खून खराबा हुआ था, जर्मनी के अंदर हॉलोकॉस्ट हुआ था, और उसके बाद भी बहुत सारे वहाँ पे मतलब लोग एक दूसरे को मार रहे थे, नेशंस आपस में लड़ लड़ने पे लगे हुए थे। तो क्या है कि वो, और दूसरा वो टाइम था डी कॉलोनाइजेशन का। डी कॉलोनाइजेशन यानी कि जब जब जो मतलब जो कंट्रीज थी वो अंग्रेजों की सत्ता से आज़ाद हो रही थी, अंग्रेजों की कॉलोनीज ख़त्म हो रही थी, ठीक है। तो ये वो टाइम था वर्ल्ड वॉर टू का और डीकॉलोनाइजेशन का। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में वो कहते हैं कि सोसाइटी के अंदर हम ये लोगों, हम ये उम्मीद लगा के चल सकते हैं लोगों से कि वो कुछ ऐसा नहीं करेंगे कि सोसाइटी के अंदर किसी तरीके का इंटरनल अग्रेशन होगा, ठीक है, और लोग एक दूसरे के खिलाफ अग्रेसिव होंगे। ये हम उम्मीद लगा के चल सकते हैं, सोसाइटी से कुछ उम्मीद करके चल सकते हैं। दूसरा, डिस्कवरीज जो हैं वो for the benefit of beneficial purpose only, यानी कि जो डिस्कवरीज होंगी सोसाइटी के अंदर में या डिस्कवरीज जो भी होती हैं सोसाइटी के अंदर में, वो सिर्फ लोगों की भलाई के लिए हो, लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए ना हो। फॉर एग्जाम्पल जो कि हिरोशिमा के अंदर हुआ था, ये भी वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे ही था, जब जापान ने मजबूर कर दिया था अमेरिका को और अमेरिका ने न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया था। तो अमेरिका ने क्या किया कि न्यूक्लियर टेस्ट करने के लिए उन्होंने हिरोशिमा के ऊपर न्यूक्लियर बम गिरा दिया। डिस्कवरी हुई, लेकिन डिस्कवरी का डिस्कवरी का रिजल्ट क्या आया? डिस्ट्रक्शन, लोगों डिस्ट्रक्शन आया, लोगों का खून खराबा हुआ, है ना, बीमारियां फैली। तो लोगों का क्या हुआ इससे? वेलफेयर नहीं हुआ, लोगों लोगों को नुकसान पहुंचा, सोसाइटी को नुकसान पहुंचा इससे। तो जो डिस्कवरीज हैं वो बेनिफिशियल पर्पस के लिए होनी चाहिए, किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं होनी चाहिए। हम सोसाइटी से ये भी उम्मीद कर सकते हैं। तो मतलब हम सोसाइटी से ये उम्मीद कर सकते हैं कि इंटरनल अग्रेशन ना हो। हम सोसाइटी से ये उम्मीद कर सकते हैं कि जो भी सोसाइटी के अंदर डिस्कवरी हो रही है वो लोगों की भलाई के लिए हो। उसके बाद हम ये भी उम्मीद कर सकते हैं सोसाइटी से कि जो भी लोग सोसाइटी में रह रहे हैं वो एक गुड फेथ के साथ रह रहे हैं, मतलब एक दूसरे के ऊपर अच्छी तरीके से भरोसा कर कर सकते हैं सोसाइटी के अंदर लोग। जो डेली मतलब जो लोग सोसाइटी के अंदर में बेसिक चीज़ यही है कि जो सोसाइटी के अंदर में लोग रह रहे हैं तो वो आपस में गुड फेथ के साथ में, अच्छे व्यवहार के साथ में, भरोसे के साथ में रह सकें, ये हम उम्मीद कर सकते हैं। फिर हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि कोई भी इंजरी नहीं करेगा एक दूसरे को, क्योंकि एक सिविलाइज सोसाइटी है और सिविलाइज सोसाइटी के अंदर में कंडक्ट ऐसे नहीं होने चाहिए ताकि वो लोगों को लोगों को क्या इंजरी दे सकें, लोगों को इंजर्ड कर सकें। और फिर क्या उम्मीद कर सकते हैं हम कि जो भी एजेंसीज हैं सोसाइटी के अंदर में जो कि हार्म भी पहुंचा सकती हैं सोसाइटी को और बेनिफिट भी दे सकती हैं, वो सारी के सोसाइटी, सारी की सारी जो एजेंसीज हैं वो रेगुलेट होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल ड्रग्स। अब ड्रग्स यानी कि ड्रग्स में दो चीज़ें आती हैं, एक तो जो हम मेडिसिन की तरह यूज़ करते हैं मेडिकल पर्पस के लिए, और दूसरा जिसे हम टॉक्सिकेशन के लिए यूज़ करते हैं, इंटॉक्सिकेशन के लिए, ठीक है। तो ये रेगुलेट होनी चाहिए ताकि नशे के लिए ज़्यादा वो चीज़ें यूज़ ना हो, सोसाइटी के नुकसान के लिए यूज़ ना हो, बल्कि सोसाइटी के वेलफेयर के लिए, बेनिफिट के लिए यूज़ हो सके, ठीक है। अब ये सोसाइटी, ये उन्होंने कुछ पोस्टुलेट्स दिए, लेकिन ये जो पोस्टुलेट्स थे वो कोई ऐसे कोई हार्ड रूल्स नहीं थे, कोई एक बाउंड्री नहीं फिक्स की उन्होंने, जैसा कि एनालिटिकल स्कूल में किया गया था कि चार करेक्टरिस्टिक्स की एक बाउंड्री फिक्स कर दी कि अगर इस कर, इन बाउंड्री के अंदर तो आता है तो वो सब्जेक्ट मैटर है jurisprudence का, और नहीं आता है तो नहीं। ऐसी कोई बाउंड्री नहीं फिक्स की, बल्कि एक बहुत ही एक इन्होंने फ्लेक्सिबल सा एक, एक फ्लेक्सिबल सा एक मतलब ना पैरामीटर, एक यार्ड स्टिक दिया कि आप इन तरीकों को देखिए, आप इन चीज़ों से मैच करके देखिए और इस हिसाब से Law बनाइए। कोई एक एब्सोल्यूट रूल नहीं दिया था इन्होंने, ये बहुत ही एक रिलेटिव और फ्लेक्सिबल नेचर के थे। और ये कहते हैं कि जो भी, क्योंकि बेसिकली चीज़ क्या है, ये किस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं, इंटरेस्ट के ऊपर में। और किसी भी सोसाइटी का जो इंटरेस्ट है वो ज़रूरी थोड़ी है कि एक सोसाइटी के अंदर में जो इंटरेस्ट हो दूसरी सोसाइटी के अंदर में वही इंटरेस्ट हो। तो मतलब सोसाइटीज़ अपना देख लें, अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से, अपनी कम्युनिटी के इंटरेस्ट के हिसाब से Law बनाए, लेकिन वैसे होने चाहिए जो लोगों के इंटरेस्ट को सेटिस्फाई करे। बस मेन पर्पस यही होना चाहिए कि लोगों के इंटरेस्ट सेटिस्फाई हो। ये नहीं ज़रूरी है कि भाई आप एक जगह के Law दूसरी जगह पे लगा दें, क्योंकि इंटरेस्ट तो हर जगह पे वेरी करते हैं। तो आपका मेन पर्पस होना चाहिए कि इंटरेस्ट सेटिस्फाई हो, ठीक है। ये है ये। अब ये जो फिलॉसफी है Rosco Pound की, तो इसका अभी तक हमने मेन मेन क्या देखा कि Rosco Pound की फिलॉसफी हमने समझी थोड़ी सी उसके इंट्रोडक्शन के अंदर में, फिर हमने उसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखे। अब उसके कैरेक्टरिस्टिक में सबसे इंपॉर्टेंट दो कैरेक्टर, दो तीन कैरेक्टरिस्टिक जो है वो है फंक्शनल jurisprudence, फंक्शनल jurisprudence का कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है। दूसरा हमने पढ़ा फिर social engineering का कैरेक्टरिस्टिक। फंक्शनल jurisprudence जो कि बात करता है Law का फंक्शन के ऊपर कि वो पॉजिटिव फंक्शन होना चाहिए। social engineering, social engineering जो हमारी बात करती है कि इंजीनियरिंग की तरह होना चाहिए, ये भी जिसके अंदर में मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन हो सके और मिनिमम कन्फ्लिक्ट हो सके। फिर हमने देखा जूरल पोस्टुलेट्स, जूरल पोस्टुलेट्स देखे, और जूरल पोस्टुलेट्स क्या बनाते हैं, इंटरेस्ट, सोसाइटी के इंटरेस्ट कि सोसाइटी नहीं, हमने पहले देखा था इंटरेस्ट और फिर हमने देखा जूरल पॉस्टुलेट। इंटरेस्ट यानी कि सोसाइटी के अंदर अलग अलग इंटरेस्ट हैं, उनके बीच में जो में किस तरीके से एक बैलेंस क्रिएट किया जा सके। फिर हमने देखा कि अगर वो इंटरेस्ट के बीच में कन्फ्लिक्ट होता है तो हम जूरल पॉस्टुलेट्स को मान के चलेंगे कि ये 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 जूरल पॉस्टुलेट्स हैं, मतलब ये एक तरीके से एक फ्लेक्सिबल सा यार्ड स्टिक है, आप अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से देख लीजिए, ये चीज़ हो गया। अब इस फिलॉसफी के कुछ क्रिटिसिज्म्स देख लेते हैं। तो जो इसका पहला क्रिटिसिज्म है वो ये है कि इसमें इंजीनियरिंग टर्म यूज़ किया गया है, social engineering, इसमें इंजीनियरिंग टर्म यूज़ किया गया है। अब ये जो टर्म इंजीनियरिंग है ये काफ़ी मैकेनिकल सा लगता है। मैकेनिकल यानी कि वो चीज़, मैकेनिकल में क्या होता है ना कि आप फीलिंग्स पे नहीं जाते हो, आप क्या करते हो कि एक मशीन है, मशीन के अंदर आप जैसी चीज़ डालोगे वैसा वो निकालेगा, सेम ही चीज़ रहेगी हर बार, स्टैटिक सी चीज़ रहेगी। आप डालोगे कोई चीज़, मतलब रॉ मटेरियल डालोगे, वो फाइनल प्रोडक्ट आपको सेम ही प्रोडक्ट डालेगा। लेकिन सोसाइटी के अंदर ऐसा नहीं होता है, सोसाइटी डायनेमिक है, सोसाइटी चेंज होती रहती है। इसका मतलब सोसाइटी, सोसाइटी जो है वो लिविंग एक चीज़ है, तो Law जो है वो लिविंग नेचर का होना चाहिए, ना कि मैकेनिकल नेचर का होना चाहिए। और अगर आप इंजीनियरिंग वर्ड यूज़ कर रहे हो तो आप मैकेनिकल नेचर के ऊपर फोकस कर रहे हो, ना कि लिविंग नेचर के ऊपर में उसके फोकस कर रहे हो। लेकिन बात ये थी कि उन्होंने इंजीनियरिंग शब्द का इस्तेमाल किया था, वो मेटाफेरिकली किया था, यानी कि वो क्या कहते हैं ना कि, कि इंजीनियरिंग शब्द उन्होंने कोई ऐसे एक एज इट इज़ वो नहीं यूज़ किया था कि भाई Law सोशल की इंजीनियरिंग की तरह ही होना चाहिए, इन्होंने एक मेटाफर की तरह यूज़ किया था उसे, ताकि वो सोसाइटी की प्रॉब्लम्स और प्रॉब्लम्स क्या हैं और किस तरीके से उसे सुलझा सकते हैं। ये बेसिकली इंजीनियरिंग शब्द बस इस चीज़ के ऊपर फोकस करता है कि आप इस तरीके से जो है वो अपनी सोसाइटी की प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं, है ना, उनका सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं। ये नहीं कि आप मतलब ये कोई ऐसे कोई as such engineering hard hard word hard core word use नहीं किया था इन्होंने। इन्होंने बस एक स्केल दिया था, ideal scale of value with reference to interest, कि आपकी सोसाइटी के अंदर ये इंटरेस्ट हैं तो आप इन इंटरेस्ट को इस तरीके से सेटिस्फाई करके सोसाइटी की प्रॉब्लम्स दूर कर सकते हैं। ये है बेसिकली social engineering का। अब ये इम्फेसिस करते हैं इंजीनियरिंग के ऊपर, तो ये ऑर्गेनिक प्रोसेस ऑफ Law को इग्नोर करते हैं। अच्छा, जो ये ऑर्गेनिक प्रोसेस ऑफ Law और इंजीनियरिंग का सीन क्या है ना कि अब इंजीनियरिंग का मतलब तो ये है कि कोई एक आदमी बैठा है वो Law बना रहा है, और ऑर्गेनिक प्रोसेस का मतलब क्या है कि Law अपने आप ग्रो कर रहा है, अपने आप सोसाइटी में इवॉल्व हो रहा है। तो ये दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी नेचर के हो गए, ठीक है। social engineering और ऑर्गेनिक प्रोसेस ये दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी नेचर के हो गए। तो ये ऑर्गेनिक प्रोसेस जो है कि Law फिर अपने आप ग्रो नहीं हो पाएगा, और अपने आप ग्रो नहीं हो पाएगा तो उस तरीके से as it is proper law नहीं बन पाएगा, जैसे हिस्टोरिकल स्कूल वाले कहते थे, ठीक है। वो ऑर्गेनिक प्रोसेस के ऊपर ज़्यादा जोर देते थे ना।
तो ये है। लेकिन अगर हम इसे आज के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो ये आपको क्रिटिसिज्म नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि आज के कॉन्टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट में क्या होता है कि बहुत ही सोच समझ के Law बनाया जाता है, क्योंकि इतनी कॉम्प्लेक्सिटीज़ आ गई हैं कि अगर आप और लोग इतने अवेयर भी हो चुके हैं कि आप गलत Law उनके इंटरेस्ट के खिलाफ के Law नहीं बना सकते हैं। तो बहुत ही कॉन्शियसली और डेलिबरेटली लॉज बनाए जाते हैं, तो ये इस क्रिटिसिज्म्स का कुछ खास इंपॉर्टेंस रह नहीं जाता है। और दूसरा, अगर हम पॉन्ड की भाषा में ही बात करें तो पॉन्ड ने क्या बोला था ना कि हमें बैलेंस क्रिएट करना है competing interest of the societies के अंदर में। तो अगर कोई Law आप as a process of engineering बनाते हैं, मतलब कोई आदमी अगर Law बनाता है तो वो भी यही सोच के उसे Law बनाना चाहिए कि वो इंटरेस्ट जो है उनके बीच में एक बैलेंस क्रिएट हो सके, है ना, इंटरेस्ट के बीच में एक बैलेंस क्रिएट हो सके, ऐसे ही नहीं कोई भी Law बन जाए। तो ये भी कोई फ़र्क डालता नहीं है, ये भी कोई ऐसा क्रिटिसिज्म है नहीं, पर लिखना यही है, ठीक है। तो एम्फेसिस ऑन इंजीनियरिंग, अब दोनों को एक बार फिर देख लेते हैं क्या है कि इंजीनियरिंग एक हैप्पी वर्ड नहीं लगता है, मतलब इंजीनियरिंग एक मैकेनिकल टर्म है और Law क्या है, और Law और सोसाइटी दोनों डायनेमिक हैं, तो एक मैकेनिकल टर्म को एक लिविंग और डायनेमिक टर्म के ऊपर हम कैसे लगा सकते हैं, क्योंकि सोसाइटी ग्रो करती जाएगी, लेकिन मैकेनिकल का मतलब तो यही होता है कि वो सेम चीज़ प्रोड्यूस करे, तो ये है। लेकिन पॉन्ड ने उसको एक मेटाफर की तरह यूज़ किया था। सेकंड है emphasis on engineering ignores organic process of law. Second है कि emphasis on engineering ignores organic process of law, यानी कि Law का ऑर्गेनिक प्रोसेस को वो क्या कर रहा है, इग्नोर कर रहा है। लेकिन इंजीनियरिंग के अंदर है क्या कि Law खुद से बनाया जाएगा, लेकिन इसमें भी पॉन्ड जो है, दो चीज़ें आती हैं, एक तो मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में कि आज के टाइम पे आप Law बना ही नहीं सकते हो वैसा जो इंटरेस्ट के अगेंस्ट हो, अपने पास जुडिशरी बैठी है, लोग इतने अवेयर हो गए हैं। उसके अलावा जो वो है वो एक बैलेंस क्रिएट करने की बात करते हैं, तो जब बैलेंस क्रिएट करने की बात आएगी तो आप वैसे ही किसी के इंटरेस्ट को बिना मतलब के आप उसे इग्नोर नहीं कर सकते हो। थर्ड है wants and desires only cover material needs. जब वांट्स की बात करते हैं, डिज़ायर्स की बात करते हैं, तो सिर्फ ये मटीरियल नीड्स को फुलफिल करता है। मटीरियल नीड्स यानी जिसे हम बोलते हैं माया, है ना, मोह माया, ये सिर्फ उन चीज़ों को कवर करता है। तो इन चीज़ों से क्या है, असली सेटिस्फैक्शन नहीं आती है। एक तो आप इंटरेस्ट को सेटिस्फाई करने की बात कर रहे हो, लेकिन इससे असली सेटिस्फैक्शन नहीं आती है, सिर्फ ये कुछ मोह माया की चीज़ें हैं जो उन चीज़ों को मटीरियल वेलफेयर की बात करता है, ना कि serious inroad on personal freedom और other things which contribute greatly for happy and rich life. सिर्फ मटीरियल वेलफेयर की बात करता है, या उन चीज़ों की बात नहीं करता है कि किन इंटरेस्ट को सेटिस्फाई करने से हैप्पी और रिच लाइफ जिया जा सकता है। ये बेसिकली प्रोफेसर एलन ने कहा था, है ना। समझते हैं ना आप, आप हमारी हिंदी फिलोसफी, हिंदू फिलोसफी या फिर जो इंडियन फिलोसफी है उसके अंदर क्या कहते हैं कि भाई इंसान को मोह माया खुश नहीं करती है, मटीरियल जो ये दुनियावी चीज़ें होती हैं वो खुश नहीं करती हैं, बल्कि एक अंदर की खुशी जो होती है वो खुश करती है। तो ये बेसिकली इसी कॉन्सेप्ट के आसपास का कुछ है। अच्छा, अब नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ इंटरेस्ट, वो कुछ यूजफुल नहीं है आज के टाइम में। क्यों?
क्योंकि क्या होता है ना कि ये क्लासिफिकेशन ऑफ इंटरेस्ट का मेन मसला ये है कि ये वेलफेयर के ऊपर फोकस करता है और आप वेलफेयर के नाम पे किसी भी चीज़ को क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। और चेंज कौन करेगा? पॉलिटिकल पार्टीज। तो जब पॉलिटिकल पार्टीज इसे चेंज करेंगी, तो जब पॉलिटिकल पार्टीज इसे चेंज करेंगी तो वो क्या होगा कि वो अपनी मर्जी से जब उन्हें लगेगा कि भाई उनके लिए वो सूट करता है तब वो लोगों के वेलफेयर के नाम पे उसे चेंज कर देंगी, है ना। तो ये एक तरीके से पॉलिटिकल एजेंडा बन जाएगा, यानी कि Law है, वेलफेयर देख के उसे चेंज किया जा सकता है लोगों के in the name of welfare of the people. Change कौन करेगा? पॉलिटिकल पार्टीज। पॉलिटिकल पार्टीज को जब भी लगेगा तो वो in the name of welfare of the people उसे चेंज कर देंगे, तो वो क्या बन जाएगा, एक पॉलिटिकल एजेंडा वो बन जाएगा। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म है ये कि what is individual and what is social interest. ये खुद एक पॉलिटिकल कॉन्सेप्शन का मैटर है, है ना, कि इंडिविजुअल इंटरेस्ट क्या है और सोशल इंटरेस्ट क्या है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें पेटेंट्स की, तो जैसे कोविड नाइन्टीन का भी टाइम चल रहा है, ये बेस्ट एग्जाम्पल है आज के टाइम के लिए। अगर कोविड नाइन्टीन का जैसे ये टाइम चल रहा है और इस टाइम पे अगर कोई मेडिसिन बना लेता है, कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बना लेता है, तो अब बात आएगा कि जिसने बनाया है उसके इंडिविजुअल इंटरेस्ट को देखा जाए कि सोसाइटी को भी इसकी ज़रूरत है, इस चीज़ को देखा जाए। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक पॉलिटिकल विल के ऊपर डिपेंड करता है कि पॉलिटिक की जो है मतलब पॉलिटिक्स क्या चाहती है। एक साइड तो उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, दूसरी साइड सोसाइटी का सोशल इंटरेस्ट है। तो ये एक पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर उस देश की सरकार कह दे कि नहीं भाई हम तो अ, हम नहीं देंगे, तो आप क्या करोगे उस चीज़ में? इंडिविजुअल कहाँ जाएगा? इंडिविजुअल को अगर कह दे कि भाई तुम फ्री, वो जो भी तुमने किया है एक मिनिमम जो एक तुम्हें, अ, मतलब कि मिनिमम अमाउंट के ऊपर लोगों को प्रोवाइड कराना है, तो इंडिविजुअल को कराना पड़ेगा, नहीं कराएगा तो उसकी फैक्ट्री नहीं बंद हो जाएगी। ये चीज़ होता है। तो ये चीज़ है। लेकिन जो जब भी इस तरीके की बात आती है, जब इंडिविजुअल और पब्लिक या इंडिविजुअल और सोशल इंटरेस्ट, इन चीज़ों के ऊपर, इन चीज़ों के बीच में जब कन्फ्लिक्ट होता है, ओवरलैप करते हैं, तो जो भी कलेक्टिव इंटरेस्ट होता है, कलेक्टिव इंटरेस्ट प्रिवेल करता है। यानी कि अगर इंडिविजुअल और पब्लिक के, के बीच में हुआ तो पब्लिक इंटरेस्ट प्रिवेल करेगा, इंडिविजुअल और सोशल इंटरेस्ट के बीच में हुआ तो सोशल इंटरेस्ट प्रिवेल करेगा। मतलब जिस साइड ज़्यादा ज़रूरत है, जो, जो इंटरेस्ट ज़्यादा स्ट्रांग है वो इंटरेस्ट प्रिवेल करेगा। ये चीज़ है इसके अंदर में। अब तो लास्ट में इसका कंक्लूजन देख लेते हैं। इसका कंक्लूजन क्या है कि it takes middle way of law making speaks of value. मतलब क्या है कि मिडल, ये it takes middle way of law, It takes middle way of law. ना ही ये बहुत ज़्यादा, अ, सोर्स सेंट्रिक है, मतलब ना ही ये बहुत ज़्यादा, अ, इस चीज़ के फेवर में बात करता है कि हमें इंडिविजुअल के इंटरेस्ट को सेटिस्फाई करना चाहिए, ना ही ये बहुत ज़्यादा इस चीज़ के फेवर में बात करता है कि हमें सोशल इंटरेस्ट को सेटिस्फाई करना चाहिए। ये एक बीच का वे है जो कि इन दोनों के बीच में एक बैलेंस क्रिएट करने की बात करता है। But they are relative to need and requirement. He emphasize on social engineering with making the balance between competing interest of society. ठीक है, अब ये एक प्रैक्टिकल अप्रोच है क्योंकि उन्होंने कुछ एक, अ, जो पोस्टुलेट्स दिए थे उस पोस्टुलेट्स के हिसाब से देखकर एक प्रैक्टिकली हम इस चीज़ को, वैसे भी अगर हम दोनों साइड के इंटरेस्ट को कम्पीट कर, कंपीटिंग इंटरेस्ट को बैलेंस करने की कोशिश करें तो ये हो सकता है। आज के टाइम में हो ही रहा है कि दोनों के हम सोशलिस्ट नेचर भी और लिबरल नेचर भी दोनों ही फॉलो कर रहे हैं। He emphasized on studying the actual working of legal rules. उन्होंने फंक्शनल jurisprudence की बात की थी ना, वो क्या था, actual working of legal rules, कि legal रूल्स काम कैसे कर रहे हैं, इस चीज़ के ऊपर ध्यान देने की बात की थी। और the importance of social research for good law making, good law making ताकि लोगों का वेलफेयर हो सके। He points out the responsibility of lawyers, the जजेस एंड जूरिस्ट्स, ताकि इमीडिएट नीड और रिक्वायरमेंट को पूरा किया जा सके, उस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं। And give a comprehensive picture of scope and field of the subject. ये है इसका कंक्लूजन, मतलब कि एक मिडल वे, एक मिडल वे की ओर ज़्यादा एम्फेसिस करते हैं ताकि जो कंपीटिंग इंटरेस्ट है उनको फुलफिल किया जा सके, उनको सेटिस्फाई किया जा सके। एक दूसरा नंबर, ये इस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं कि, अ, जजेस का जो रोल है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है Law मेकिंग के अंदर में, ताकि इमीडिएट नीड और रिक्वायरमेंट को पूरा किया जा सके। ठीक है, तो एक ये कॉम्प्रिहेंसिव पिक्चर स्कोप और फील्ड प्रोड्यूस करते हैं ये, अ, jurisprudence की। सो, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। If you like that video, do like, share and subscribe, and do follow us on our Instagram handle, that is It's MERAKI underscore zero seven. Thank you and have a nice day.